नमस्कार दोस्तों, आपका Pragati Media की ज्योतिष संस्थान टीम में आपका एक बार और स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे राशि से संबंधित। Pragati Media की ज्योतिष संस्थान टीम ने कई बार नामों से संबंधित आपको कई बार जानकारी दी है। हमारे पास में कई तरह के प्रश्न आते हैं, कई तरह के कमेंट आते हैं कि जो पूछते हैं कि हमारे नाम की जो राशि है वो क्या रहेगी। आज हम इस बारे में ही बात करेंगे कि आपके नाम की जो राशि होती है उस वह उसका स्वामी क्या हो है, aapke naam ki rashi क्या है और आपके नाम का जो नक्षत्र है वो क्या है, और इससे आपको आ, मतलब क्या होता है ये जानना आपके लिए क्यों जानना बहुत उपयोगी है और आपको क्यों इसके लिए जानना बहुत ज़रूरी होता है। आज हम इन बार इन बातों के बारे में आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों, हमने हमारी ज्योतिष संस्थान टीम ने पहले भी आपसे कई संबंधित आपको बातें की हैं। आज हमारी ज्योतिष संस्थान जो टीम है वो आपको कुछ ऐसी जानकारी देती है, कुछ आपकी ऐसी परेशानियों का समाधान करती है जो आपको काफ़ी समय से हो रही है, जिनका आप कई जगह घूम चुके हैं लेकिन आपको उनका कोई समाधान नहीं मिल रहा है। तो हमारी ज्योतिष संस्थान की जो टीम है उसके लिए आपको 99 प्रयास करती है कि उसका आपको समाधान मिल जाए। तो अगर आपको नाम से संबंधित अगर आपको कोई जानकारी चाहिए है तो आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से आप नाम से संबंधित आपका जो नाम है उससे नाम से संबंधित आप अपने राशिफल जान सकते हैं, उसका फलादेश जान सकते हैं, उसका प्रिडिक्शन जान सकते हैं, उसका भविष्य जान सकते हैं कि आपके नाम की जो राशि है, जो आपका नाम है, उससे आपका क्या भविष्य रहेगा। तो दोस्तों, आज हम राशि से संबंधित बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको देखिए बात बताना चाहूँगा, राशि आपके लिए क्यों उपयोगी होती है। देखिए, हमारे जीवन में दो तरह की राशियाँ रहती हैं। देखिए, अगर किसी का नाम, अगर सपोज किसी का नाम गौरव है और उसका नाम बोलता हुआ जो उसके नाम की जो जन्म कुंडली के एक होती है, आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से जो आपकी राशि होती है वो बहुत मायने रखती है। और एक होती है आपके नॉर्मली आपका जो बोलता नाम रहता है उसके नाम की जो राशि रहती है वो मायने रखती है। दोनों का अलग अलग महत्व रहता है। मैं इन दोनों महत्वों के बारे में आज आपको हम जानकारी देंगे। अगर किसी का नाम गौरव है और उसके एक नाम की राशि एक अलग होगी, लेकिन अगर किसी का उसी का गौरव का नाम का अगर उसकी जन्म कुंडली के हिसाब से उसका नाम सोमेश है या फिर राहुल है, जो भी नाम है उसका, उसके जो नाम की जन्म कुंडली के हिसाब से उसकी राशि दूसरी होगी। इन दोनों का अलग अलग मतलब होता है, दोनों का अलग अलग फल होता है, दोनों का अलग अलग भविष्य होता है, दोनों का अलग अलग मतलब निकलता है। आज हम इस बारे में ही बात करेंगे। तो आ, मैं आपको देखिए पहले बताना चाहूँगा कि आप अगर अपनी जन्म कुंडली की आप राशि जानना चाहते हैं कि आपकी जन्म कुंडली की राशि क्या है, तो सबसे पहले आपका जो जन्म कुंडली का जो चक्र होता है, लगन कुंडली का होती है, उसमें आप देखें चंद्रमा कहाँ बैठा हुआ है, कौन सी ग्रह में बैठा हुआ है, कौन से कौन से चक्र में बैठा हुआ है आपका चंद्रमा। अगर चंद्रमा अगर मकर में बैठा हुआ है तो आपकी मकर राशि होती है, अगर आपका चंद्रमा कन्या में बैठा है तो आपकी कन्या राशि होती है। मतलब कन्या का मतलब हो गया छठवां नंबर या मकर का मतलब हो गया दसवां नंबर। अगर च च लिखा होगा आप देख लीजिए तो उसमें दिखा होगा चा कहाँ बैठा हुआ है, तो उससे आपकी राशि आपको पता लग जाएगी कि आपकी कौन सी राशि है। राशि जो होती है वो बारह राशियाँ होती हैं, जिससे ही हमारा पूरा भविष्य इन्हीं के ऊपर डिपेंड होता है और इसी से हमारा पता चलता है कि हमारे भविष्य में क्या लिखा हुआ है, हमारा पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर। ज्योतिष संस्थान के जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो इसी बारह राशियों के द्वारा ही आपका पूरा भविष्य, वर्तमान, फ्यूचर, आपका सब कुछ आपका इन बारह राशियों के द्वारा ही आपको बताते हैं। और भी कई तरह के गणित होते हैं, लेकिन आज हम इस बारे में हम आज बात नहीं करेंगे। तो मैंने आपको बताया कि आपकी एक जन्म कुंडली की राशि जो चंद्रमा जहां बैठा होगा वो आपकी राशि होती है। दूसरी राशि होती है आपकी जो बोलता हुआ नाम है। अगर आपका दोनों नाम सेम है जन्म कुंडली का बोलता हुआ तो आपकी सेम राशि होगी, अगर अलग अलग है तो आपकी दो अलग अलग राशियाँ रहती हैं। हम राशि की बात करेंगे तो पहले मैं आपको बता दूं जो आपकी बारह राशि है वो कौन कौन सी रहती है। सबसे पहले होती है मेष, फिर उसके बाद वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन। ये आपकी बारह राशियां रहती हैं। इन्हीं में ही आपके जो भी नाम होता है इन्हीं के ऊपर डिपेंड होता है। चाहे कोई भी दुनिया में किसी भी तरह का नाम हो, वो भारत में किसी भी तरह का नाम हो, जो क्योंकि विदेशी नाम होते हैं तो अटपटंगे होते हैं, लेकिन भारत में जो भी नाम होता है चाहे किसी भी जाति का नाम हो, वो इन्हीं राशियों के अंदर ही आता है। तो आइए हम पता करते हैं और इन राशियों के स्वामी के बारे में हम पता करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो राशि आती है वो आती है मेष राशि। इसके अंदर जो अक्षर आते हैं, अक्षर हम मैं आपको जो स्टार्टिंग के जो वर्ड्स जो शब्द हैं उनके बारे में आज मैं बताऊंगा। देखिए जैसे अगर किसी का नाम अगर कार्तिक है तो कार्तिक का जो का है, का एक होता क, एक का नाम हो गया, एक का नाम है कृष्ण तो उसका के का आ गया, और एक का नाम है कार्तिक तो उसका का आ गया। तो दोनों में डिफरेंस है, मतलब दोनों में फ़र्क है। आप ध्यान दीजिएगा, दोनों में फ़र्क है। अगर आपका किसी का आ गया कन्हैया तो इसका क है, और एक का नाम है कार्तिक और कुछ है तो उसका का है, तो मतलब दोनों में बहुत फ़र्क होता है। इस पे आप ध्यान दीजिएगा। मैं आपको शुरू के जो अक्षर हैं उनसे संबंधित ही आपकी राशि कौन सी है इसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लग रही है तो आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर भी कर सकते हैं। देखिए सबसे जो पहली राशि होती है मेष राशि, उसके अंदर जो शब्द आते हैं वो आता है चू, चे, चो, ला, ला, ली, लू, ले, लो, आ, आ। इसमें नौ शब्द आते हैं, चू, चे, चो, ला, ला, ली, लू, ले, लो, आ। इसमें ये नौ शब्द आते हैं। आ, इसमें क्या होता है कि जैसे अगर किसी का नाम अगर आ, लाभ सिंह है तो इसका मेष राशि हो जाएगी उसका नाम। अगर किसी का नाम अभिषेक है तो उसकी भी मेष राशि हो जाएगी। तो इसमें जो आपके जो नक्षत्र होता है ये मेष राशि के अंदर होता है। अगर जिसका नाम चू, चे, चो, ला अगर इससे आ रहा है तो उसका जो नक्षत्र होता है वो अश्विनी नक्षत्र होता है और उसकी मेष राशि होती है। अगर किसी का नाम ली, लू, ले, लो अगर इससे आ रहा है तो उसके भरणी नक्षत्र होता है और उसकी जो राशि होती है वो मेष राशि होती है। और अगर किसी का नाम आ से आ रहा है, जैसे अभिषेक हो गया, अमित हो गया, अनु, अनुराग हो गया, इनका जो नक्षत्र होता है वो कृतिका नक्षत्र होता है और इनका जो मेष राशि उनकी होती है। इसके बाद में आता है आपकी वृष राशि। वृष राशि में ई, उ, ए, ओ, वा, वी, वु, वे, वो, इसमें आपके इसमें भी नौ अक्षर नौ अक्षर आते हैं। अगर किसी का नाम ई, उ मतलब उ से मेरे को नाम अभी नहीं याद आ रहा, लेकिन उ से अगर उ से जैसे उल्लू हो गया या कोई भी नाम होता है, अगर उसका नाम अगर ए से आता है, ई से आता है या ओ से आता है, उ से आता है, तो उसका कृतिका नक्षत्र उसका भी होता है और उसकी वृष राशि होती है। अगर किसी का नाम ओ, वा, वी, वु अगर इससे आता है तो जैसे ओ से हो गया ओम वीर हो गया, ओम पाल हो गया, वा से वी, आ, कोई भी बहुत सारे वीरभद्र हो गया, वी से वी, वी वाह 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 नहीं होता वाह वी वी वु, अगर इससे आता है तो उसकी रोहिणी नक्षत्र उसका होता है और उसकी वृष राशि रहती है। अगर किसी का वे वो वे वो वे वे मतलब वेद, जैसे वेद हो गया तो उसका आपके मृगशिरा नक्षत्र होता है और उसकी वृष राशि रहती है। अब आ जाती है आपकी मिथुन राशि। मिथुन राशि के बारे में जानते हैं कि मिथुन राशि में कौन-कौन से अक्षर आते हैं और अगर आपका मिथुन राशि से संबंधित आपका अक्षर है तो आपकी कौन सा राशि का स्वामी और आपका कौन सा नक्षत्र रहेगा। तो इसमें जो आते हैं सबसे मुख्य इसमें आते हैं का की। अगर आपका का की मतलब कि जैसे मैंने आपको बताया था कार्तिक, तो इसमें आता है कार्तिक तो आपका मृगशिरा नक्षत्र होता है और आपका मिथुन आपकी राशि होती है। और की मतलब जैसे कीर्ति हो गई तो उसका उसका मृगशिरा नक्षत्र होता है और मिथुन उसकी राशि होती है। और जिसका नाम अगर जिसके नाम का पहला अक्षर कु, घ, ड़, छ, मतलब घ का मतलब हो गया आपका जैसे घनश्याम हो गया या छ मतलब छैल बिहारी हो गया, तो इस तरह के जो आते हैं कु मतलब कि मुझे नाम तो नहीं याद आ रहा लेकिन मैं एक एग्जांपल दूँ तो जैसे कुत्ता हो गया तो इसका जो नक्षत्र होता है वो आर्द्रा होता है और इसकी जो राशि होती है वो मिथुन राशि होती है।
और इसमें जो के को ह, के मतलब कि के को, को, को मतलब कौशल, कौशल का पहला अक्षर को आता है। तो इसमें जो को होता है, इसका जो पहला नक्षत्र, इसका जो को है, इसका इसका जो नक्षत्र का जो नक्षत्र होता है वो पुनर्वसु होता है और उनकी जो राशि होती है वो मिथुन राशि होती है। और हा मतलब कि जैसे हर्षिता, हस्त, हर्ष, हर्षद, ये इनका जो होता है इनकी भी मिथुन राशि होती है और इनका जो नक्षत्र होता है वो पुनर्वसु होता है। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया था, इनका जो मेष राशि का जो स्वामी होता है वो मंगल होता है। मैंने इसके बारे में पहले आपको मेष राशि में कौन कौन से शब्द आते हैं इसके बारे में बता दिया है। और वृष राशि का जो स्वामी होता है वो शुक्र होता है और मिथुन राशि का जो स्वामी होता है वो आपका बुध होता है। और इसके बाद में आता है आपकी कर्क राशि। कर्क राशि में ही ही से आपका हिमानी, हीना, ही ही से जो आ जाता है हीना, तो इसमें आपका जो पुनर्वसु आपका नक्षत्र होता है और आपकी कर्क राशि होती है। काफ़ी अच्छा अच्छा नाम मतलब काफ़ी अच्छा नक्षत्र इसमें रहता है। और इसके बाद में आ जाता है हु, हे, हो, अड़ा। इसमें हु, हे, हो, अड़ा मतलब हेमंत, हे से हेमंत हो गया। और होमलाल, होमलाल किसी का नाम होता है क्या? तो इस तरह के जो नाम होते हैं उनका जो उनका पुष्य नक्षत्र आ जाता है। पुष्य बहुत अच्छा नक्षत्र होता है और उनकी कर्क राशि होती है। और ड़ी ड़ू ड़े ड़ो, ड़ी ड़ू ड़े ड़ो, अगर इसका आ, किसी का तरह का नाम, मैंने तो आज तक किसी का इस तरह का कोई नाम नहीं सुना है, किसी का अड़े ड़ू ड़े ड़े उसे आ रहा हो, लेकिन अगर किसी का होता है तो उसकी आश्लेषा नक्षत्र होता है और उसका कर्क उसकी राशि होती है। अगर किसी का आ, मा मी मु में, अगर किसी का नाम का शब्द का स्टार्टिंग का अगर आपका मा मी मु में अगर किसी का स्टार्टिंग का आता है तो उनकी सिंह राशि होती है और उनका जो नक्षत्र होता है वो मघा नक्षत्र होता है। माँ से जैसे आपका हो गया आ, ममता, आ, मी से हो गया मीना, मुँह से हो गया मूलधर, मूलधर और मेष हो गया मेघ श्याम, इस तरह के जो होते हैं इनका नाम का इनका नाम का जो नक्षत्र होता है वो मघा मघा नक्षत्र में आते हैं और उनका जो स्वामी होता है वो सिंह होता है और सिंह का जो स्वामी होता है वो सूर्य देवता रहते हैं। और इसमें अगर आपके आ जाते हैं मो टा टी टू, इसमें अगर आपका नाम अगर मोहित, मोहन अगर या फिर टल्लू, टिल्लू अगर ऐसे आते हैं, टूटा, मतलब इस तरह के नाम आते हैं कोई भी, तो आपका जो नक्षत्र होता है वो पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र होता है और आपकी जो राशि होती है वो सिंह राशि होती है और आपका स्वामी भी आपका सूर्य रहता है। अगर आपका नाम टे से आता है, टे, टे से टे से आपका कोई भी नाम आता है तो उसका आपका जो नक्षत्र होता है वो उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र होता है और आपकी जो राशि होती है वो सिंह राशि रहती है। अगर आपका नाम, अब आ जाते हैं हम कन्या राशि पर। कन्या राशि में अगर आपका नाम टो, पा या प्र या पी, पु, श, ड़, ढ़, पे, पो, ये नाम के अक्षर आते हैं। अगर इसमें आपका नाम, अगर शब्द स्टार्टिंग का शब्द अगर आपका टो है, प है, प्र है, पी है, तो आपका उत्तरा फाल्गुनी आपका भी नक्षत्र रहेगा और आपकी कन्या राशि रहेगी। पाशे जैसे कि जैसे इसमें है प्रिया, जैसे प्रिया कह सकते हैं हम, टोपाराम हो गया या पन्नालाल हो गया, या इस तरह के नाम जो होते हैं पा से, वो उनकी पा के पा नाम से जो होते हैं उनकी पा नाम से उनकी जो राशि रहती है वो कन्या राशि रहती है। इनका नक्षत्र हो जाता है वो थोड़ा चेंज होता है, लेकिन राशि इनकी कन्या रहती है रहती है। अगर इसका किसी का नाम अगर पू, श, ड़, ठ अगर ये आ जाते हैं, जैसे पुण्य, जैसे इस तरह के नाम आ जाते हैं, तो उनकी जो राशि रहती है वो कन्या रहती है और उनका जो नक्षत्र रहता है वो हस्त रहता है। अगर इसका भी स्वामी जो रहता है वो बुध रहता है। और इसमें अगर आपका आ जाता है कि पे पो, अगर किसी का नाम पे अपो मतलब पोपन, पैना नाम, अगर इस तरह का नाम का कोई शब्द का नाम का स्टार्टिंग का वर्ड शब्द रहता है तो उसकी जो राशि रहती है वो कन्या रहती है और उनका जो नाम का जो अक्षर का जो नक्षत्र स्वामी रहता है वो चित्रा रहता है। अगर किसी के नाम का, अब आ जाते हैं हम तुला राशि पर। तुला राशि की बात करें तो तुला राशि में रा री रू रे रो रोता ताती तूते ये शब्द आते हैं। इसमें अगर हम बात करें तो इसमें रा री अगर इस तरह के शब्द का अगर नाम है किसी का तो उनकी तुला राशि होती है और उनका जो नक्षत्र होता है वो चित्रा नक्षत्र होता है। रा से जैसे कि राम, राम प्रकाश, री से रीना, इस तरह के जो नाम होते हैं उनका जो नक्षत्र होता है चित्रा होता है और उनकी जो राशि होती है वो तुला राशि रहती है। उनका स्वामी होता है वो शुक्र रहता है। अगर इस किसी का नाम रू रे रो ता, अगर किसी का नाम रूमपाल और रे से रेवती और रू रे रो, रो से अगर रोहित, रोहन, रू रे रो ता, ता से तामलाल, मतलब तन्नू, इस तरह के जो नाम आ जाता है। ता का मतलब ये नहीं ता, ता भी हो सकता है, तन्नू, तो इनके जो आ जाता है इनकी स्वाति नक्षत्र रहता है इनका। और इनके जो स्वामी होता है इनका नक्षत्र जो राशि रहती है उनकी तुला राशि रहती है। उनका जो स्वामी रहता है वो शुक्र ही रहता है। अगर इस किसी का नाम का शब्द का स्टार्टिंग का ती तू ते अगर ये आता है, ती तू ते, ती से आपका तितली और तू से तू ते, ये तेज, तेजाराम, कुछ तेजाराम हो गया, तो इनका जो नाम का नक्षत्र रहता है वो विशाखा रहता है और उनकी जो राशि रहती है वो तुला राशि रहती है। दोस्तों, आज हम जो नाम से संबंधित जानकारी ले रहे हैं इसमें थोड़ा समय लग रहा है, लेकिन आपको, हम आपको वो जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं जो आपको सटीक लगे और आपको कहीं भी आप भ्रमित ना रहें। तो थोड़ा सा इसमें समय लग रहा है, आप लेकिन ध्यान से इसको समझें। अगर आपकी वृश्चिक राशि है, वृश्चिक राशि के बारे में जानते हैं कि वृश्चिक राशि में कौन-कौन से नाम के अक्षर आते हैं और इसमें आपके कौन सा आपका नक्षत्र आपका रहेगा। अगर किसी का तोता, नानी, नूने, नूना, या या, ई, यू, अगर ये आते हैं तो आपकी वृश्चिक राशि रहती है। वृश्चिक राशि में विशाखा, अनुराधा और ज्येष्ठा ये नक्षत्र आते हैं। अगर किसी का नाम तोता राम है तो उसका विशाखा नक्षत्र रहेगा, तो है, अगर तोता राम या तो से स्टार्ट हो गया तो उसका विशाखा नक्षत्र रहेगा, उसकी वृश्चिक राशि रहेगी। अगर किसी का नाम ना, नी, नू, ने, अगर किसी का नाम जैसे नू से नूतन हो गया और नीना राम और ना से कुछ भी लगा ली, कोई भी वो नाम होगा, नैना नाम, तो उनका जो नक्षत्र होगा वो अनुराधा रहेगा और उनकी जो राशि रहेगी वो वृश्चिक राशि रहेगी। अगर किसी का नाम नो या ये यू, अगर इस तरह के कोई नाम रहता है तो उनके नाम का स्टार्टिंग का शब्द ये रहता है, तो उनका जो नाम का राशि रहती है वृश्चिक रहती है वो, और उनका जो नक्षत्र होता है वो ज्येष्ठा नक्षत्र रहता है। शायद ये वीडियो शायद 20 मिनट से भी ऊपर जाएगी। और अब हम आ जाते हैं धनु राशि के ऊपर। धनु राशि की बात करें तो ये, यो, भ भ, भी, भू, ग, ध, फ, ठ, भे, मतलब इसमें आते हैं ये, यो, भव, भी, भू, भ, ढ, भे। इसमें इस तरह के नाम के जो शब्द होते हैं उनका धनु राशि होती है और इसमें मूल, पूर्वाषाढ़ा, उत्तराषाढ़ा इस तरह के नक्षत्र इसमें रहते हैं। अगर किसी का नाम का शब्द का पहला अक्षर ये, यो, यो से योग्य राम, ये से येवती, बा से भगवत, बी से भीमलाल, इस तरह के होते हैं तो उनका मूल नक्षत्र रहता है और धनु उनकी राशि रहती है। और भू, ध, फ, ठ इस तरह के नाम मैंने सर धा से जैसे धन्ना राम हो गया, तो इस तरह के रहते हैं, उनका पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र रहता है और उनकी धनु राशि रहती है। और भे, भेला राम हो गया, उसका उत्तराषाढ़ा, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहता है और उनकी जो राशि रहती है वो धनु राशि रहती है। अब अब बात करते हैं हम मकर राशि से संबंधित। मकर राशि में जो नाम के शब्द आते हैं वो आते हैं भो, जा, जी, जू, खे, खू, खे, खो, ग, गी, इस तरह के नाम के शब्द आते हैं। उनकी जो नक्षत्र होता है इसमें उत्तराषाढ़ा, श्रवण, धनिष्ठा, ये तीन तरह के नक्षत्र इसमें प्रभावित करती हैं। तो मकर राशि में अगर किसी का नाम का शब्द है भो, जा, जी, जैसे भो का नाम हो गया भोजाराम, जा से जगराम, या फिर जी से जी, जीत या जीतू, तो इस तरह के जो नाम के शब्द होते हैं उनकी जो उत्तराषाढ़ा उनका नक्षत्र रहता है और उनकी मकर राशि रहती है। और खी, खू, खे, खो, अगर किसी का ऐसा आता है तो उनका जो नक्षत्र होता है वो श्रवण नक्षत्र रहता है और उनकी जो राशि रहती है वो मकर राशि रहती है। खी में जैसे खीमलाल और खे से खे से क्या आ सकता है, खरगोश हो सकता है, या फिर खेस, मतलब खा से संबंधित जो भी नाम होते हैं उसमें उनकी मकर राशि रहती है। गा, गी, गा से गीता, गा से गी, गी से मतलब गीता, तो उनकी मकर राशि रहती है और उनका जो नक्षत्र होता है वो धनिष्ठा नक्षत्र रहता है। और खी के खूखों में इनका श्रवण नक्षत्र रहता है। अब बात करते हैं हम कुंभ राशि से संबंधित। कुंभ राशि भी बहुत मायने रखती है जीवन में। गूगे गोगा शाशी शुशु शेष दा, इसमें तीन नक्षत्र प्रभावित करते हैं, धनिष्ठा, सदविषा और पूर्व हाथपद। तो इसमें सबसे आ जाता है आपका गु गे। गु गे मतलब कि जो जिनका नाम गु गे से आता है, गुगाराम, गेमवती, तो उनकी कुंभ राशि होती है और उनका जो नक्षत्र होता है वो धनिष्ठा नक्षत्र रहता है। गो शा she शु से अगर ये नाम के अक्षर होते हैं तो जैसे संतोष हो गया, सीता हो गया, या फिर गौशाला हो गया, मतलब इस तरह के नाम होते हैं जिनका उनकी कुंभ राशि रहती है। और शेष हो दा, दा से आपका दा, दा, दा मतलब कि दा, वो वाला दा, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। द, दान, दान, दान वाला दा, दान वाला दा, तो उसमें उसका जो नाम का जो राशि रहती है उनकी कुंभ राशि रहती है। शोषी मतलब स्वामी हो गया तो उनकी भी कुंभ राशि रहती है। और अब हम बात करते हैं मेन राशि पे। मेन राशि पे आ जाते हैं आपके दी, दू, थ, झ, ण, दे, दो, चा, ची। इसमें आपके इसमें भी नौ शब्द होते हैं और इनमें इनकी भी मीन राशि रहती है। अगर किसी का नाम दी से है, दी से मतलब दीन, दीन दयाल वाला दी, दी, दी मतलब दीन दयाल वाला दी, अगर किसी का इस तरह से नाम का है तो उसकी भी मीन राशि रहती है। और इसमें दू, थ, झ, ड़, अगर इस तरह के नाम भी होते हैं तो उनकी भी कोई ऐसा नाम तो मैंने सुना नहीं, लेकिन इस तरह के नाम भी होते हैं तो उनकी भी मीन राशि रहती है। और इसमें अगर दे, दो, चाची, अगर मतलब अगर किसी का नाम चंद्र प्रकाश है या चीतालाल है, ऐसा कोई नाम ही होता है। अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ तो इस तरह के नाम हैं तो उनकी जो राशि रहती है वो मीन राशि रहती है। दे दो तो इस तरह के नाम के नाम की मीन राशि रहती है। दोस्तों हमने आज आ, नाम से संबंधित हमने राशि नक्षत्र और उनके स्वामी से संबंधित हमने बात की है। और अगर आपको कोई जानकारी आपको अगर अधूरी लगती है तो आप मेरे से आ, मेरे व्हाट्सएप पे आप कांटेक्ट के द्वारा पूछ सकते हैं। आप पहले पूरी वीडियो देख लें, उसके बाद आपको अगर कोई भी बात समझ में नहीं आती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये जानकारी सही लगती है तो आप ऐसे लोगों को शेयर कर सकते हैं जिसको इसकी ज़रूरत हो। और राशि आपके लिए बहुत मायने रखती है, जो आपको स्टार्टिंग में मैंने बताया था, ये आप बहुत ज़रूरी है। हाँ, मैं आपको एक बात बात बताना भूल गया कि देखिए जो आपकी जो राशि होती है, जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था कि कुंडली की राशि होती है, बोलते नाम की राशि होती है, वो कहाँ उपयोगी होती है। अगर आप देखिए जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था गौरव है, उसकी जैसे अभी हमने पता लगाया था कि उनकी जो दूसरी राशि होगी स्वामी के अलग, मतलब अगर किसी का हम पता लगाते हैं, जैसे किसी का नाम अभिषेक है बोलता हुआ नाम, और उसका जो नाम है वैसे उसका नाम राहुल है, तो अभिषेक की हमने अभी हमने देखा था तो अभिषेक की जो राशि थी वो मेष राशि थी और राहुल की जो राशि थी तुला राशि है। जन्म कुंडली की राशि है वो तुला है, लेकिन बोलते नाम की जो राशि है वो मेष है। तो इसमें दोनों में अगर हम अगर हम कोई मुहूर्त निकाल रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, जैसे आपकी शादी की बात हो गई, या आपके जीवन का बहुत कोई बड़ा फैसला है, या आपके जो जीवन से बहुत संबंधित है, तो वहाँ पे आपकी जो जन्म की राशि है वो आपकी देखी जाती है। और भी चीज़ें देखी जाती है, ग्रह नक्षत्र, फिर आपकी दृष्टि देखी जाती है, आपके ग्रह पे कोई किस तरह की दृष्टि वगैरह तो नहीं है ग्रहों की, वो सब भी देखा जाता है। लेकिन आप मूल तौर पर देखा जाए तो आपके जो जन्म कुंडली की राशि है वो देखी जाती है। लेकिन आपको अगर नॉर्मली आपको अगर मुहूर्त वगैरह पूछना है, या अगर आपको अपना जैसे आपको अपना मंथली आप फलादेश चाहते हैं कि आपका महीना कैसा चल रहा है, आपकी आपके राशिफल कैसा चल रहा है, तो उसमें आपका बोलता हुआ जो नाम है वो मायने रखता है। कई बार क्या लोग होते हैं कि जन्म कुंडली के नाम का जो स्वामी होता है उससे वो राशिफल बताते हैं, लेकिन आप अगर मंथली के बारे में पूछ रहे हैं तो अगर आप अपने बोलते हुए नाम के द्वारा राशिफल पूछेंगे तो वो उससे आपका बहुत सटीक जानकारी आपको मिलेगी। तो इस तरह के बहुत सारे कई जगह पे यूज होते हैं। मैं आपका ये वीडियो बनाऊंगा तो ये वीडियो और बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो हम ये वीडियो यही ख़त्म करते हैं। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप मेरे से व्हाट्सएप के माध्यम से पूछ सकते हैं। नमस्कार।